दोस्तों, आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं गर्मा गर्म पराठा, एकदम नई रेसिपी जो आप सब ठंडियों में बहुत पसंद करते होंगे। पराठा किसी भी चीज़ का हो, आलू का या मटर का, लेकिन आज हम आपके लिए लाए हैं gobhi ka paratha, बहुत टेस्टी।
तो चलिए मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
gobhi ka paratha बनाने के लिए हमने लिया है दो गोभी।
आप
बाज़ार से टाइटी गोभी लें, अगर आप लूज गोभी लेंगे तो उसमें कीड़े होने की चांस बहुत ज़्यादा रहते हैं, साफ़ करने में बहुत दिक्कत होता है दोस्तों, तो इस बात का ध्यान दीजिएगा लेते समय।
हम
हमने गोभी को कद्दूकस कर लिया है बहुत बारीकी से। अब इसे हम साइड में रखेंगे। तड़का लगाने के लिए हमने लिया एक चम्मच हींग, एक चम्मच अजवाइन, एक चम्मच जीरा, चार से पाँच हरी मिर्च जिसको हमने बारीक काट लिया है, दो तेज़पत्ता, कुछ हमने लहसुन की कलियां लिया है उसको भी हमने कद्दूकस कर लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा, कुछ हरी धनिया के पत्ती हैं जिसको हमने धुल के कट कर लिया है। अब तड़का लगाएंगे हम। चार चम्मच लिया है सरसों का तेल। आप सरसों के तेल में ही बनाएं, बहुत टेस्टी बनेगा। सबसे पहले हमने इसमें ऐड किया हींग, दो तेज़पत्ते, एक चम्मच अजवाइन, एक चम्मच जीरा। इसको हम दो सेकंड के लिए भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो ये जल जाएगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच अदरक का पेस्ट। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए। अब इसमें हम ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन, हरी मिर्च। इन सबको एक मिनट के लिए भून लेंगे। दोस्तों, आप इस तरह ज़रूर पराठा बनाइए, बहुत टेस्टी बनेगा, बहुत कम समय लगता है। आप मीठी चटनी के साथ ज़रूर सर्व करिएगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे कद्दूकस किया हुआ गोभी। इसको भूनने में बहुत कम समय लगता है, लगभग 10 मिनट के अंदर ये पक जाता है। कुछ लोग बॉयल करके बनाते हैं, लेकिन टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता है जितना भून के बनाने में आता है। हमने ऐड किया है एक चम्मच नमक, एक चम्मच हल्दी पाउडर। इसको हम दो मिनट के लिए भून लेंगे। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं एक सिगरेट मैगी मसाला। इसके डालने से मज़ा ही कुछ और आ जाता है दोस्तों, आप ज़रूर डालिएगा। अब इसको हम दो सेकंड के लिए भून लेंगे। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं हरी धनिया की पत्तियाँ। इसको भी हम दो मिनट के लिए अच्छी तरह पका लेंगे ताकि टेस्ट अच्छा आए। अब इसको हम पाँच मिनट के लिए ढक के पकाएंगे ताकि अच्छी तरह पक जाए, कच्चापन न रह जाए। पाँच मिनट हो चुका है, आप देख रहे हैं ये पक चुका है। इसको हम थोड़ा से पलटे पे निकाल के देखेंगे, अगर ये मसल जा रहा है तो समझिए अच्छी तरह पक चुका है। इसको हमने चेक कर लिया है, थोड़ा से देख रहे हैं एकदम सॉफ्ट हो चुका है, मसल जा रहा है।
इसको चेक करने का यही तरीका है। स्टफिंग बन के रेडी हो चुका है। अब इसको हम ठंडा होने दें। इसको भरने के लिए हम आटे का डो बना लेंगे। हमने लिया है दो कप गेहूँ का आटा, एक कप चावल का आटा, एक चम्मच नमक। आप चावल के आटे की जगह बेसन भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका डो बना लेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो आटा गीला हो सकता है। आप देख रहे हैं डो हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब इसमें हम स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग भरने के लिए हम लोइया बनाएंगे। लोइया को हम एक एक साइज ही बनाएंगे, न ज़्यादा मोटा न ज़्यादा पतला, मीडियम आकार में लेंगे। आप देख रहे हैं हमने चार लोइया बना लिया है। अब इसमें हम स्टफिंग भरेंगे। लोइया को हम हाथ से गोल गोल बना के इसका कटोरी बना लिए हैं ताकि स्टफिंग भरने में आसानी हो। अब इसको हम चम्मच के सहायता से भरेंगे। ज़्यादा स्टफिंग नहीं भरना है, नहीं तो ये फट सकता है। हमने एक ही चम्मच लिया हुआ है। अब इसको हम चारों तरफ से गोल गोल करेंगे अच्छी तरह से। फिर इसको हम बीच में आटा निकाल के गोल बना लेंगे। आप देख रहे हैं। अब इसको हम बेलन के सहायता से बहुत हल्के हाथ से बेलेंगे, ज़्यादा तेज़ नहीं बेलना है, नहीं तो ये फट सकता है। हमने पराठा बना लिया है। अब इसको हम तावे पे रखेंगे। आप देख रहे हैं एक साइड पक चुका है। अब इसमें हम अब इसमें हम घी लगाएंगे चम्मच के सहायता से। इसको थोड़ा दबा दबा के लगाइए आप, ताकि नीचे का पक जाए। अब इसको हम पलट के इस साइड भी घी लगाएंगे। आप घी से ही पराठा बनाइए, बहुत टेस्टी बनेगा। तेल का यूज़ नहीं करिएगा। हम इसको हम दबा दबा के दोनों तरफ हल्का ब्राउन होने तक सेकेंगे। ज़्यादा नहीं दबाना है, नहीं तो ये फट जाएगा। इसको मीडियम फ्लेम पर ही सेकें। आप देख रहे हैं पराठा बनके रेडी हो चुका है। इसी तरह हम सारे पराठे को बना लेंगे। आप देख रहे हैं पराठे हमारे अंदर से कितने अच्छी तरह से पक चुके हैं। गर्मा गर्म पराठों का आनंद लीजिए दोस्तों। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ, मीठी चटनी हो या तीखी चटनी हो या रायता के साथ सर्व करें। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी।
अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। तब तक दीजिए इजाज़त, नमस्कार।